हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों ये सामने आप लोग oleander का खूबसूरत फ्लावर देख रहे हैं और आज मैं आप लोगों को इसी oleander का कटिंग लगाने का पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो पर बने रहें और बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें, तभी आप लोगों को पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। और फ्रेंड्स, पहले ये बता दूं कि ये वीडियो जो है केवल डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए है। मतलब आप लोग ये समझ लीजिए कि इस तरह से अगर आप लोग लगाते हैं तो आप लोग अच्छी कटिंग प्राप्त कर पाएंगे। केवल यही नहीं, और भी जो भी cuttings आप लगाना चाहते हैं वो आप अच्छी तरह से इस प्रोसेस से लगा सकते हैं। और इसमें कोई ऐसा कोई तामझाम नहीं है, बहुत आसानी से हम, हम लोग अपने घर में जो भी चीज़ अवेलेबल है उसको अप्लाई करके कटिंग लगा सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले हम लोगों ने आ, ये करना है कि एक अच्छी सी एक डाल जो है इसकी तोड़ लेनी है और oleander की, और उसके कुछ cuttings बना लेने हैं। तो इसके लिए आप जो ब्लेड अप्लाई करें वो शार्प ब्लेड होनी चाहिए। ब्लेड इसको कटिंग को आप चक्कू से ना काटें, क्योंकि चक्कू से काटने पर जो धा जो कट होता है वो पूरी तरह से प्लेन नहीं होता है, और अगर प्लेन नहीं होगा तो उसमें फंगस लगने का चांसेस बहुत ज़्यादा बना रहेगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग छोटी-छोटी कटिंग इस तरह से बना लीजिए और जहाँ पर भी आप कट करें वो 45 डिग्री पर ही कट करें और इस तरह से आप कटिंग ले लें। ये क्योंकि क्योंकि केवल डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए ये वीडियो बन रहा है, इसलिए जो कटिंग मैंने लिया है वो थोड़ी सी पतली है, लेकिन आप लोग इससे थोड़ी मोटी कट कटिंग अगर आप लोग लेते हैं तो ज़्यादा सक्सेस होने की संभावना रहेगी। तो ये देखिए, ये कटिंग मैंने काट लिया है। अब क्या करूँगा कि ये पत्तियों को कट करूँगा एक इसकी सहायता से, कैंची की सहायता से, और कट करते समय थोड़ी-थोड़ी पत्तियां छोड़ दूंगा। दोस्तों, पूरी पत्तियां आप बिल्कुल ऐसा न करें कि पूरी पत्तियां ही निकाल दें, थोड़ी-थोड़ी पत्तियां आप उसमें छोड़ दें। ऐसा इसलिए क्योंकि पौधों में थोड़ी फोटोसिंथेसिस के लिए कुछ चीज़ें बनी रहनी चाहिए। अगर आप पूरी पत्तियां निकाल देंगे तो इसको शॉक लग जाएगा और इसमें प्रॉब्लम हो जाएगी। तो थोड़ी-थोड़ी आप उसमें बना करके रखें पत्तियां। तो आप लोग ये देख रहे हैं कि इसमें कटी हुई पत्तियां दिखाई दे रही हैं।
और आप लोग बाद में वीडियो में देखेंगे कि इसमें पत्तियाँ आ गई हैं और ज़्यादा दिन नहीं, मैं केवल पाँच छः दिन के बाद ही आपको ये वीडियो मतलब पूरा एंड करके दिखा दूँगा कि देखिए इसमें पत्तियाँ आ गई हैं। तो इसके लिए आप लोग सबसे पहले ये कट करके थोड़ा सा एलोवेरा जेल इसमें अप्लाई करना है आप लोग को। तो एलोवेरा तो सभी लोगों के पास होता ही है और कोई rootingharmone आपको नहीं लगाना है। और अगर आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है तब भी आप इसको इसी तरह से लगा देंगे, तब भी ये लग जाएगा। यानी कि एलोवेरा जेल बस क्या करता है ना कि थोड़ा सा प्रोसेस को प्रमोट कर देता है, यानी एक हल्का सा rootingharmone का ये काम करता है और ये एक अच्छा फंगिसाइड भी है। तो पौधों में उस उनकी cuttings को थोड़ा सा antimicrobial बनाने के लिए थोड़ा सा इसमें ये एलोवेरा जेल हम लोग लगा देते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यूँ ही लगा सकते हैं। अगर पाँच छः कटिंग अगर आप लगाते हैं तो उसमें दो तीन कटिंग तो ज़रूर उसमें पत्तियाँ आ ही जाएंगी। और तो इसके बाद ये देखिए, मैं बड़ी वाली दाने वाली जो सैंड है, जो बड़े दाने वाली जो सैंड होती है उसको मैंने लिया है और कैटल हस्क लिया है। फ्रेंड्स, अगर आप cocopit को अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी बढ़िया चीज़ है, और अगर आप ये कैटल हस्क को अप्लाई करें तो ये बहुत अच्छी चीज़ है और बड़ा अच्छा इसका रिजल्ट आ रहा है। तो मैं अपने कई गमलों में इसको डाल करके देख चुका हूँ फ्रेंड्स। तो ये कैटल हस्क है और वही काम करता है जो cocopit करता है। तो चलिए इसको मिक्स करके इस पॉट में, ये छोटा सा प्लास्टिक का पॉट है, ये इसमें नीचे से मैंने होल कर दिया है। होल करना बहुत ज़रूरी होता है जिससे कि इसमें वाटर लॉगिंग ना होने पाए, क्योंकि अगर आप कटिंग लगाने के बाद इसमें वाटर लॉगिंग हो गई तो उसमें फंगस लगने का चांसेस बहुत ज़्यादा रहेगा। ये ध्यान रखना चाहिए कि आपका ये कटिंग वाला जो ये पॉट है वो हमेशा नमी, उसमें नमी बनी रहे, उसमें वो सूखे ना, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा उसमें भरा ना रहे, बस हल्की सी नमी बनी रहनी चाहिए। तो चलिए हम लोग इस कटिंग को इस तरह से स्टैंड कर लेते हैं, सेट कर लेते हैं। दोस्तों ये जो कटिंग है ये थोड़ी पतली है, आपको कटिंग जो लेनी है वो थोड़ी सी मोटी लेनी है। ध्यान रखना है कि अगर आप छोटे मोटे छोटे गमलों में जो oleander उगा रहता है उसमें से अगर आप कटिंग लेंगे तो आपको पतली कटिंग मिलेगी। अगर आपको कहीं आसपास पेड़ मिल जाता है इसका, उसमें से मोटी कटिंग लीजिए, देखिए बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो क्योंकि मैं ये वीडियो तो केवल डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए ही बना रहा हूँ, मतलब आपको ये बताने के लिए कि कटिंग को आप इस तरह से लगा सकते हैं। तो ये पूरा हस्क और ये बालू अच्छी तरह से मैं इसमें डाल दे रहा हूँ। डालने के बाद इसमें मैं सिंचाई करूँगा, यानी इसमें पानी डालूँगा। तो जिस पानी को मैं इसमें डालूँगा, थोड़ा सा फिटकरी यानी एक पिंच यानी एक चुटकी फिटकरी का पाउडर जो है उसमें मिक्स कर लूँगा। दोस्तों, आप लोग को ये तो मालूम ही है कि जो फिटकरी होती है यानी alum, वो antimicrobial होती है, यानी antimicrobial एंटी फंगल भी होती है। और इसको अगर आप डाल देंगे तो पौधों, इस कटिंग में कोई भी फंगस वगैरह लगने की चांसेस नहीं रहेंगे। अगर आपके पास फंगिसाइड है तो आप फंगिसाइड को इस्तेमाल करिए और उसका रिजल्ट भी अच्छा तो आता ही है। अगर एक और चीज़ मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ कि हाइड्रोजन पराक्साइड अगर आपको कहीं से मिल सके तो हाइड्रोजन पराक्साइड का सिर्फ दो एम एल आप एक लीटर पानी में डाल करके मिक्स कर लीजिए और वो भी आप इसमें sprinkle कर सकते हैं। लेकिन इस समय मेरे पास हाइड्रोजन पराक्साइड नहीं है तो मैंने फिटकरी मिला लिया है। और ये देखिए दोस्तों, मैं इसमें पानी को sprinkle कर दे रहा हूँ यानी स्प्रे के द्वारा। और इसके बाद मैं इसको पूरा सिस्टम जो मैंने बना दिया है इसको पॉलीथीन से ढक करके रबर बैंड लगा दूंगा। ये पूरा तैयार हो गया है, ज़्यादा नहीं, बस पाँच दिन के बाद मैं इसको खोल दूंगा और जो भी डेवलपमेंट हुआ रहेगा मैं आप लोग को दिखा दूंगा। तो ये वीडियो आप लोग को कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये पूरा ये तैयार हो गया है कटिंग का, ये जो आप लोग प्रोसेस देख रहे हैं। और पाँच दिन के बाद जो है आप लोग देखेंगे कि क्या रिज़ल्ट इसमें आया है। तो अभी हम लोग वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये पॉलीथीन को मैं अनकवर कर रहा हूँ और आप लोग को दिखाई दे रहा है हरी हरी पत्तियाँ दिख ही रही हैं। ये देखिए, ये कुछ पत्तियाँ इसमें सभी में आ गई हैं, जितनी कटिंग लगाया था मैंने वो इसमें पत्तियाँ आ गई हैं। और आप लोग को थोड़ा इसमें rooting भी दिख रही होगी शायद। तो फ्रेंड्स, इसको निकाल लेते हैं। थोड़ा जो पॉट मैंने लिया है वो ऊपर से सकरा है, इसको निकालने में थोड़ा दिक्कत हो रही है। और ये आप लोग कोई अच्छा पॉट लीजिएगा। ये देखिए, थोड़ा सा ये निकालने में दिक्कत हो रही है। ये देखिए, हल्के हल्के रूट्स इसमें दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड्स, आप लोग इसको बस समझ लीजिए कि इस तरह से अगर आप लगाते हैं तो आपका ये जो कटिंग है ना, वो अच्छी तरह से निश्चित रूप से लग जाएगा। ये देखिए, आप रूट आपको दिख रही है।
सभी में थोड़ी थोड़ी रूट आ गई है। अभी क्या है ना कि कोई भी कटिंग जो है कम से कम पंद्रह दिन तक लगी रहनी चाहिए पॉट में। और मैंने सिर्फ इसको डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए ये पाँच दिन के बाद ही खोल दिया है, तो इतनी रूट आपको दिखाई पड़ रही हैं। तो फ्रेंड्स, ये तरीका था ये लगाने का, और अभी काफ़ी कमज़ोर रूट हैं, कुछ रूट्स तो टूट भी गई हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करें। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए हैप्पी gardening.